आप और आपके परिवार वाले अच्छे होंगे, सुष्ट होंगे मित्रों, मनुस्य के जीवन में खुसियां आती जाती रहती है मनुस्य को कभी बहुत सारी खुसियों के प्राप्ती होती है तो कभी कई प्रकार की मुसीवितों, कई प्रकार की समस्याओं, कई प्रकार के कश्टों का सामना भी जीवन में करना पड़ता है और ये सारे के सारे ग्रहों के अनुसार, कोचरों के अनुसार और रासी में ग्रूँओं के प्रिवर्तन की वजह से दैनिक दिंचरिया में घटिध घटनाओं पर अधारित होती है मतलो, ऐसे में भगवान स्रीहरी विशनु जी की किर्पाए से आपके जीवन में समस्त प्रकार की समस्याओं से किस प्रकार चुटकाराप्राप्त कर सकते हैं मतलौ, आपको बताएंगे आपके जीवन में कौन सी घटनाइं होने वाली हैं कौन सी बड़ी खुसकवरी आपके जीवन में प्राप्त होंगी, किस प्रकार से जीवन के समस्त प्रकार के समस्याओं से आप चुटकारा प्राप्त कर सकते हैं, आपके धन के छेत्र में किस प्रकार से बढ़ोत्री हो सकती हैं, धन की देवी मातालक्षमी जी किस प्रकार से जीवर के समझत प्रकार के समस्याओं से आपको चुपकारत दिलवानी वाली है मित्रों, कारी बैवसाय बैपार के छित्र में भी आपको किस प्रकार से सफलता की प्राप्ती होंगी बिजनस करने वालों को किस प्रकार से लाव मिल सकता है और कारिश्यत्र में आपके पत परतिष्टा में किस प्रिकार से बढ़ोत्री हो सकती है मित्रों आपको बताएंगे आपका लखी कलर, लखी नंबर कौन सा रहनी वाला है तथा आपके जीवन में कौन से ऐसी घटनाये हैं, जो आपके जीवन को प्रिवतित कर सकती हैं, धरणडाप करवा सकती हैं मित्रों, आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से विडियो को आख्रीत देखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब अवस्य करने ताकि रोजाना रासिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वालिनों को बेहतर बना सके तब द्रों सबसे पहले तो आपको बता दे कि अगर आप अके रहें और एक कामत में हैं तभी इस वीडियो को पूरा देखें अन्य था आप इस वीडियो को यही पर इसकीब कर सकते हैं क्योंकि इस वीडियो में बताई जाने वाली सारे के सारी जानकार्या रहसमय और आपके लिए जानना, सुनना और समझना बहुत भी आवसक होगा क्योंकि इस सारे के सारी जानकार्या गुपत रहेंगे मत्रों, अगर आप के जीवन में किसी भी प्रकार की विद्न या बाधा आ रही हैं, धन से जुड़ी आपके जीवन में परिसानिया हैं, आप धन तो कमाते हैं, प्रन्तु धन का सही जगा इस्तमाल न करके गलत चीजों में धन चला जाता है या धन नहीं रुकता है वैसे में आपके जीवन में स्वास्त से जुड़ी, पारिवारी कलेश से जुड़ी, आपके जीवन में किसी भी प्रकार की कोई भी समस्याओं से आगर आप प्रिसान हैं, तो आप इस विडियो को पूरा अकेले में देखें, जोकि सारी की सारे गुप्त बातें आपको हम मित्रों सबसे पहले तो आपको बता दे कि सूर्य आपकी रासी के आठवे भाव में गोचर करने वाले हैं। आप सामाजिक और राजनितिक और दसाधार्मिक कारे में सही योग कर सुकोगे। आपको अपने जीवन में स्वास्त को लेकर सतकर रहने की जरूरत रहेंगे। आपकी जीवन की परिवरतन सील घटनाओं के कारण आपका विवाह बहुत जल्द सफल होगा। विवाह के मार्ग में आ रहे ही आपकी पाधाएं बहुत जल्द दूर होने वाली हैं। मत्रों भगवान स्रीहरी विश्मजी की क्रिपात हैं। आपको कारिश्यत्र में मान सम्मान के प्राप्टी होगी। और अगर आप किसी लड़की को परपोज करना चाते हैं। तो आप समय आजुका हैं आपका समय उत्तम रहेगा। आपको इस कारे में सफलता के प्राप्टी होगी। और आपका विवाह भी बहुत जल्द समभब हो सकेगा। आपको संतान के पक्षे से बड़ी खुदकवरी की प्राप्ती होंगे संतान का किसी बड़े कॉलेज या बड़े इंस्टेट्यूट में दाखिला संपब हो सकता है आपको कारिश्यत्र पे भी काफी अच्छी खुदकवरी की प्राप्ती होंगे आपका माहौल आपके अनुकूल रहने की वज़े से आप परसंता की ओहर रहेंगे किसी पुराने दोस्त से मुलाकात कर सकते हैं भागे का पूरा-पूरा सहयोग मिल रहा है और जिस भी जादा का भागे सहयोग करता है वो दिन दूबनी रात चोगनी तरक्य करता है ऐसे में आप वह लखी भागे साली इंसान है जिसका भाग अभी इस वक्त बहुत बहतन साथ दे रहा है जिनकी वज़े से आपका आने वाले समय में धन की विर्दी होंगी कारिशत्र में बड़ा मुनाफ़ा भी मिलने वाला है आप किसी विशेश कारिकेर ये घर से निकल रहे हैं तो आप माता फिता का आसरवाद जरूर ले ले आपको सफलता की प्राप्ती निशित तोर पर होगी मित्रों अगर आप किसी जौब या इंट्रिव्यू को देने जा रहे हैं तो आज घर से बाहर निकलने से पहले अगर आप काम पर भी जा रहे हैं तो आप जरूर सुनिएगा आप घर से बाहर निकलने से पहले सबसे पहले माता पीता के चर्णों को असपर्स कर ले उसके बाद आप अपने इस्ट देविता को याद कर ले और सभी देवी देविताओं की जहां भी आप मंदिर बना रखे हैं जिस भी देवी देविताओं की आपने घर में परतिमाय लगा रखी हैं उन्स सभी के सामने जाकर आप हात जोड़ कर भिंदी करके आप पराफना खरें और आप अपने कारे को सिद्ध करने के लिए उनसे भिंदी करें आपका कारे अवस्य पूरी होगा वहीं अगर आपके घर में गरी कलेश बन रहा है अगर आपके घर में पारिवारिक माहौल अच्छा नहीं रहता है तो ऐसे में पारिवारिक माहौल को ठीक करने के लिए आप अपने पुर्वजों से विंदी कर सकते हैं आप अपने पुर्वजो से हाथ जोड़कर उनको मन ही मन याद करके आप उनसे विंती करें कि आपके घर का मावल बहत्रिन रहेगा मित्रों आज के दिन आप किसी धार्मी कर्ष्थान पर विताओगे जैसे की जागरन, किर्तन, भजन संद्यादी में इससे आपके मन को सांती और शुकून की पराफ्टी होंगे आप अपनी वानी परनी अंतर रखें, अगर आप वानी परनी अंतर रही रखोगे तो आपका बना बनाय कारी भी विगड़ सकता है आप अपने बच्चों के साथ अच्छे वरताव से फेश आने की कोशत करें नित्रों आज के दिन अगर आपका कोई कोट का चारी से जुड़ा मामला चल रहा है और अगर आप आज के दिन उनका सुनवाई होने वाला है तो वह आपके पक्स में आता हुआ दिक हाहा है और आप इस समय पहुत इप्रण सल्ण होंगे विद्यार्थी वर्ग के दातकों को बताना चाहूंगा कि आपको अपने पढ़ाई पर लगातार फोकस रहनी की जुरत होंगी इस समय आपके मन में भटकाव उत्पन न हो रहा है ऐसे में भटकाव को नियंतरत करके आप पढ़ाई की और ज़्यादा ध्यान देंगे तो बहतर रहेगा मुबाइल जैसे उपकरनों का प्रियोग कम से कम करने की कुशित करें ये तातमभव जिस भी कारे को कर रहे हैं उस पे आप ज़्यादा ध्यान एकतरत करें मत्रों भगवान स्रेहरे विश्मुजी की कृपा के साथ साथ धन की देवी माता लक्ष्मी जी आप महरबान रहेंगे जिनकी वज़े से आपको किसमत का सहयोग भी पराप्त होगा और किसमत का सहयोग मिलने की वज़े से आपके जीवन की रुकी पड़ी योजनाय पूरी होंगी और यदि लंबे समय से आपके तरक की रुकी हुई थी तो आज आपको उसको भरपूर लाव की प्राप्ति होंगी आपको कारिशित्र में बहत्रिन खुशकवरी की प्राप्ति होंगी बाहर को खाना खाना से बचें जी हाँ अगर आप जंक फुड के सौकीन हैं तो आप घर में ही उसे बना रें अन्य था बाहर की खानों पर आप परहेज करें नहीं तो आपकी सिहत बिगड सकती हैं पेट में गैंस जैसे समझाएं रह सकती हैं आप कोई समय बाहर के खानों से परहेज रहने की चुरत होंगी मित्रों जो लोग नौकरी पे सबाले हैं जिन लोगों का नौकरी हैं और वोज चाहते हैं कि उनकी नौकरी में बहत्रीन सफलता मिले अगर आप नौकरी में परमोशन पाना चाहते हैं या धन के छित्र में बढ़ोत्री पाना चाहते हैं तुमित्रों आज के दिन आप अपने बॉस के साथ चिकनी चुपड़ी बातों को करने की कोशिद करें। लोग बैपारी वर्ग के जातक हैं जिन लोगों का बैपार व्यवसाय है। उन लोगों को भी 72 सफलता और अच्छे काम काज करने के मुखे मिलें के आप नए नए कलाइंड से मिल सकते हैं अपने बिजनस का व्यपार कर विस्तार कर सकते हैं जिनकी वज़े से आपकी आमदनी जोग मिलने वाला है। बैपार करने वाले जातकों के लिए आज का दिन विसेश रहने वाला है। आपको कारुबार में कुछ नए बदलाव करने होंगे। जिससे की भविस्ते में आपको बहुत बड़ा फाइदा भी प्राप्त होने वाला है। मित्रों विर्ज़गार लोगों को जो भी इस समय विर्ज़गार हैं नोकरी के इतलास में हैं। उन लोगों को बताना चाहेंगे कि आप नोकरी में जो भी आपको कारे मिलें आप किसी भी कारे को करने से पीछे ना हटें। छोटे मुठे सभी कारे को करने की आप अवस्य क आपके कड़ी मेहनत आपको बहत्रिन सफलता दिलवाएंगी आपके सिसाम को मित्र के साथ मिले जा सकते हैं और धन प्राप्ति के लिए योजनाओं को बना सकते हैं। आपके समस्त प्रकार के समस्याओं से आपको चुटकार दिलवाएं। आपके कारशत्र में काफी बड़े कुछ कबरी की प्राप्ति हों। इसके लिए मैं भगवान से विंति करूँगा। जिन्चे कि आपके सभी विगड़े कारे बनेंगे। जैमा विंदू आचने। चुझ झाब अपके समस्वान झालन।